हलो फ्रेंड्स तो आप लोग कैसे हैं आई हुप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और यहाँ फर मेरे व्लॉइक के सुबह से शुरुआत हुई है आज जित्तों में यहाँ पर कर रही हूं पूजा हो गई थी मेरी पार्ट कर रही थी यहाँ पर मैं थेल सारा पूदीना की verw मिर्च तोड़ने तो अभी और मिर्च तोड़ने क्योंकि मैं बनाऊंगी भेसं कि जो मिर्च रहती वहीं में बनाने जा रही हूं तो मैंनो लोगों को यह टुल्सी का पॉधा लगा हुगुदे तो इतना सारा नूखह सुझ 22.0 तोड़ने आई थी मिर्च, तो चलो तोड़ लेते हैं, मिर्च हम यह वाली बड़ी-बड़ी तोड़ते हैं, जिसमें छोटी-छोटी, ये मिर्च न बहुत तीखी है और बजार से जो वो आती है वो इतनी तीखी नहीं है ये वाली ये मैंने बीज डाले थे जो अपनी सूखी लाल मिर्च आती है न तो उसके बीज मैंने डाल दिये थे दो साल पहले डाले थे और मैं हर साल ये मिर्ची का पौधा पानी देती रह यहां पर 12 महने होती है यह वाली मिर्च तो मुझे जब नहीं रहता है बजार से नहीं आपाई या फिर तीखा खाने का मन कर रहा है तो यह ताजी ताजी मिर्ची बहुत अच्छी लगती है तो ज्यादा नहीं तोड़ूंगी क्योंकि बहुत ज्यादा तीखी है हम एक बीनी पूरी खा पाते हैं तो अभी लगी हुई है आप देख सकते हो ढेर सारी लगी हुई है यहां तो फ्रेंड्स गुट मॉर्निंग आप लोग कैसे हैं आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे और कंगी वंगी कुछ भी नहीं हुई है नहां दोकर आ गई हूँ पूजा पाठ हो गई है मेरी और मैं गई थी अभी च्छत पर मैंने बुला कुछ देखते हैं सबजी तो सबजी में कुछ पी नहीं लेकर आई मैं बेसन बनाने जा रही हूं मैं टमाटर का तो आप लोग देखिएगा तो बेसन या फिर बरता वाली जो कड़ी रहती है बरता वाले सेवकी कड़ी वही बनाऊंगी मिर्च तोड़ के लेके आई हूं बस क्योंकि इनकी ना बहुत दिन से बेसन वाली मिर्च खाने की इक्छा हो रही है तो मैं हर बुलती है आज बना दूग्यों हर बार मैं भूल जाती हूं भूलने की थोड़ी सी आदस ही हो गई है तो आज देखो बनाने का सूच रहे हैं और मेरी कंगी बंगी कुछ भी नहीं और आप लोगों को पता है कि मैं सुबर सुबर कंगी नहीं करती हूं शाम कर टाइम ही करती हूं अभी बूच जैसे सारा काम कर लो मैंने जो आप से बोला था बरता वाली कड़ी या टमाटर वाला बेसन बनाना था तो वो कैंसल करके इनका फोन आया था कि बोल रहे थे कि सोयब इनकी बरी की सबजी बना लेना तो मैंने बोला ठीक है तो वो मैंने कैंसल कर दी नहीं तो आप बोलो गए कि बोलते कुछ हैं करते कुछ हैं तो मैंने भाई बता दिया कि फून आ गया था इसलिए मैंने कैंसल करके ये बना रही हूँ बट मैंने बेसन वाली मिर्ची बनाई है जो मैंने बोला था कि बेसन की मिर्चीन को खाना है चस से तोड़ की लेके आई थी यहाँ पर में बना रही हूँ, वही एद्री विया देखियेगा। मसाला जब तक पकनेहीं चाता है जब तक mayı तो तका जपयात थोटा है और मेरी सबजी के तक पकते और यहां पर मेंने आट कर दिया है और इप intersectionmental था जो खा मैंने रहीज़ चालिए तो ये देखिए ये बनी है मेरी बेसन वाली मिर्च वाली सब्जी जो बेसन की मिर्च रहती न वही सब्जी बनाई है मैंने आखिरकार मैंने ही बना ही ली क्योंकि मेरे हजबन बहुत दिन से बोल रहे थे आप लोगों को मैंने पहले ही बता दिया कि बहुत दिन से बोल रहे इसलिए क्योंकि नीचे चल रही थी रमायंड और रमायंड जो टीवी वहां उसमें भजन बज रहे थी और टीवी का वॉल्यूम तेज था क्योंकि श्रीया लोग बैठे थे तेज तेज सुन रहे थे और मैं हाँ पर आप में यहने वीडियो शूट कर रही थी तो मुझे ना पड़ा वाइज ओवर करना पड़ा तो यहां पर मेरी सब्जी बन चुकी है और मिर्च की सब्जी बन गई है बस जल्दी से जटपट जटपट चावल और रोटी और बना दूँगी और इन लोगों को मैं खिला दूँगी क्योंकि लोग अभी टीवी देख रहे हैं और फ तो मैं ऐसी तरीके से बस आप लोगों से बाते भी करते जाती हूं और काम भी करते जाती हूं तो यहां पर यह मेरा जल्दी से खाना बन गया है तो यह लोग आ गए है तो मैं खाना परोस रही थी तो मेरा आज का खाना यह है साधा सिंपल तो आई आप लोग भी खा लीज देखेो के विखियों करें हैं हैं कि यो फाल भी स्लम घब का गलां तो पानी स्थिकार पर राहा है frontier क्यायव करें है ही को मुझना फेकाile यह देखे मेरी टंकी साफ हो चुकी है आज तो मैंने कम हाली कर दिया करगी टंकी साफ करके और यह उबर खालो खाट और यहां से दिख रहा है इसा यह देखे मैं टंकी के अंदर हूँ और साफ कर रही हूं मैं यह टंकी इस तरीके से साफ हुई है बहुत महनत लगी है पूरा कचाड़ निकल चुका अब मैं इसको निर्मे से और साफ करती हूं है वाशिंग पावडर से उसके बाद मैं आप लोगों से मिलती हूं यह देखिए बाहर से यह मेरे हस्बेंड ने शूट किया है और यह बोल रहे थे बोलते हैं आप क्या आप टंकी भी दिखाना क्या आत्मेरों आप शूट तो करिए तो यह श्रया मुझे देख रही थी जाक रही थी बहुत इन लोगों ने भी मदद कर रही जिगंदा पान हैं तो मैंने आज दोई थी जो सिंटेक्स की डंकी छत पर रखी होई थी ना तो वो मैंने दोई थी तो मैंने दोई चलो क्योंकि मैं भी तो दिखाओं कि मैं क्या कर रहा आज मैंने तो खाना वाना बना कर खापी कर थोड़ा सा सोई थी ज्यादा नहीं सोई थी मैं फिर घ तंकी दोने का सोचा मैंने क्योंकि न उस टंकी से सिर्फ बहुत ज्यादा कचड़ा था उस टंकी में वो तो मैंने यहने मैं देखती रही बट दो-तीन लोगों की हेल्प के जब तक हेल्प नहीं मिलेगी जब तक नहीं हो पाती तो मैंने आज हस्बंड भी थे शाम को खेत नहीं गए थे आज और श्रया भी थी तो दोनों लोगोंने हेल्प करवाई मैं जैसे तैसे उस टंकी में घूस्तों गई निकलना बड़ा मुश्किल रहा एक बाल्टी भी तूट गई वहले मैंने गोला एक बाल्टी दे दो उसको पलटा कर रखे उसके ऊपर चड़कर आ जाती हूं मैं वर्ट वो थी वो फाइवर की रहती ना प्लास्टिक की बाल्टी थी तो वो मैंने रखी तो वो तूट गई और मैं भी मेरा हाथ भी सास्बिन ने मुझे कीचा जब जाकर आई याने अंदर तो बड़ी अच्छे से चले गई वर्ट साफ सफाई करके मैं नोल चलो आप निकल आते हैं पर मुझसे निकलते नहीं बन रहा था जैसे तसे निकल आई और अब नहां धोकर आ गई हूं मैं क्योंकि आप लोगों न को और मैं और तुर्मान रहता है सफ से टोर मैंने उसको डालके फिर मैंने क्योंकि नल आही गए थे तो मैंने न की तो साथ किया और अब जाके क्लीन हुए यह अंकी और जहां से पास्टा ओद आप उस PAL में जम जाती तो नलों पानी नहीं आता तो मैंने फिर उसमें कपड पहले सोचा था एक पालितिन बान्दू पन्नी ऐसा करके फिर मैंनों नहीं कपड़े के अंदर गड़े के अंदर डाल देती हूं जिसमें वह जो काई उसके अंदर ना जाय तो थक गया है भाई और मेरे पैर में भी लग गई है छिल गया है तो चलो फिर मिलती हूं